हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है onlystudy पर। आज हम पढ़ने वाले हैं इतिहास। इतिहास से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस को एक ही वीडियो में कवर किया जाएगा, ठीक है। इससे लगभग मैं 135 क्वेश्चंस करूंगा, पूरे इतिहास से एक मेन मेन क्वेश्चंस को लिया जाएगा। और यह इतिहास भारत के जितने भी एग्जाम हैं वो सब के लिए भी पर्याप्त है, क्योंकि इतिहास बदलता नहीं है। इतिहास एक बार लिखा गया है तो लिखा गया, उसमें कोई छेड़छाड़ की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अकबर राजा था तो राजा था, ये नहीं कि उसका बाद में नाम चेंज हो गया, वो पूरा फिक्स है तो फिक्स है। तो कोई भी एग्जाम तैयारी कर रहे हैं आप, चाहे आपका Paramedical हो, पॉलिटेक्निक हो, आईटीआई हो, एसएससी हो, रेलवे हो या कोई भी हो, उसके लिए पर्याप्त वीडियो है आपका। पूरा इतिहास से पूरा निचोड़ कर क्वेश्चन सिलेक्ट किया गया है 135 क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं हम। तो देखिए, अगर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर करिएगा और अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए। लाइक करने से मैं मोटिवेट हूँगा और आपके लिए और अच्छे अच्छे क्वेश्चन लाऊंगा। यह इतिहास है, इसके बाद मैं भूगोल का लाऊंगा, इसके बाद आपका राजनीतिक शास्त्र और शास्त्र, इस तरह से चारों से चार वीडियो आएंगे, चारों चैप्टर के लिए चार वीडियो। ये नहीं कि मेरा part 1, part 2, part 3 नहीं, एक ही वीडियो में पूरा आपका इतिहास खत्म तो पूरा भूगोल खत्म, इस तरह से मेरा पढ़ाई चलता है। चलिए ज़्यादा टाइम गंवाते नहीं है, शुरू करते हैं। और अपना लिखते रहिएगा आपका कितना सही और कितना गलत हुआ वीडियो के अंत में बताइएगा। चलिए शुरुआत करिए। फर्स्ट क्वेश्चन, जिस काल का कोई लिखित विवरण उपलब्ध नहीं हो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है प्रागैतिहासिक। प्रागैतिक ऐतिहासिक मतलब इतिहास है उसका कोई प्रमाण लिखा हुआ नहीं है कि हाँ ये राजा थे, ये करते थे, वो करते थे, ऐसा कोई नहीं है। तो उस तरह के इतिहास को हम प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। चलिए दो नंबर, आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया? बताइए किस पशु को? तो वो है आपका फर्स्ट है आपका कुत्ता, जो आज भी बहुत वफादार होते हैं जानवर में, आपका वो है कुत्ता। तो आदिवासी भी फर्स्ट कुत्ता को ही पालतू बनाए थे। तीन नंबर पढ़िए, आधुनिक होमोसेपियंस मानव का उद्भव किस काल में हुआ? तो ये हुआ आपका उच्च पूरा पाषाण काल में। उच्च पूरा पाषाण काल में आपका मानव का उद्भव हुआ। पहले तो बंदर की तरह थे, होता है ना, नहीं बोलते थे कि पहले हम बंदर की तरह थे, तब उसके बाद थोड़ा सा सीधा हुए, उसके बाद थोड़ा सा सीधा हुए, इस तरह से होते होते जब ये काल आया आपका उच्च पूरा पाषाण काल, उस समय तक हम लोग पूर्ण रूप मानव बन गए, ठीक है। उसके पहले तो बंदर ही थे, लेकिन कर्म तो अभी नहीं छूटा है, करनी तो वैसा ही है। चलिए देखते हैं चार नंबर, मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया?
तो किस काल में आग का प्रारंभ किया? तो ये किया आपका ऑप्शन नंबर ए, नवपाषाण काल में। देखिए उच्च पाषाण का, उच्च पूरा पाषाण में आपका वो मानव के रूप में पूर्ण रूप में ना गए, लेकिन आग का निर्माण नवपाषाण काल में किया। इसके बाद है उच्च पूरा पाषाण के बाद आता है नवपाषाण काल, उसमें आग जलाना सीखे ये लोग। चलिए पाँच नंबर पढ़ लेते हैं। मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? बताइए, बहुत लोग गलती करेगा इसमें। ये आपका है तांबा। क्या है? तांबा का प्रयोग सर्वप्रथम इन लोगों ने शुरू किया था। उस समय तांबा का ही बर्तन था, इसीलिए उन लोगों को कोई बीमारी उमारी नहीं होता है। डॉक्टर से पूछिएगा, अधिकतर वो बोलेगा कि तांबा के बर्तन में आप पानी पीजिए, उससे बहुत फायदा करता है आपको लीवर के लिए। उस समय लोहा का कोई जानकारी नहीं था मानव के पास कि ये लोहा होता है, इसका ये बनता है, वो बनता है, ये सब कुछ जानकारी नहीं था। सिर्फ लोगों को तांबा की जानकारी था धातु में। अभी अभी उस समय नहीं जानते थे कि इसको धातुएं कहते हैं। बाद में ना अपना साइंटिस्ट लोग आए तो बोलना शुरू किया ये है, इसका नाम है, ये वो दिस दैट. उसके पहले नहीं था, वो लोग यूज करते थे, लेकिन तांबा का वो प्रमाण मिला है। ठीक है, चलिए छः नंबर पढ़िए। प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत किन संस्कृतियों को रखा जाता है या किन को रखा जाता है? तो वो रखा जाता है ऑप्शन नंबर सी, पाषाण के। ठीक है, पाषाण काल को रखा जाता है संस्कृत के अंतर्गत। चलिए सात नंबर, मानव द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल थी, तो कौन सी फसल थी? तब वह थी आपका ऑप्शन नंबर बी, क्या? जौ। ठीक, जौ आजकल तो कम बुआई हो रहा है, लेकिन उस समय ये लोग जौ बोते हैं थे ज़्यादातर, और ये प्रमाण भी मिला कि उस समय जौ की खेती होता था, धान के भी होता था, लेकिन मूल रूप से आपका जौ हम इसमें आंसर होगा। ठीक है, अगर जौ नहीं रहता तो चावल आप मार सकते थे। ठीक है, तो ये आपका ये सभी नहीं मार सकते हैं आप। चलिए आठ नंबर, मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादन और उपभोक्ता कब बना? तो बना नवपाषाण काल में। पहले आग के निर्माण इसी काल में, नवपाषाण काल में, उसके बाद खाद मतलब भोजन वोजन बनाने उनाने के ये सब खाने का शुरू कर दिया आपका नवपाषाण काल में। उसके पहले तो जानवर ही मार कर खाते थे, कच्चा ही खाते थे। आग का निर्माण हो गया तो पाकल मिला तो उसके बाद पका कर खाना शुरू किया, उसका फसल उसल ये सब करना शुरू कर दिया। चलिए नौ नंबर, निम्न में से कौन पुरातात्विक पुरातात्विक पुरातत्ववेत्ता हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित है? अब मतलब ये कौन व्यक्ति हैं जो हड़प्पा के खनन किए थे? तो यह किए आपका दयाराम सहनी। ठीक है, उन्नीस सौ इक्कीस में। कब? उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम सहनी ने हड़प्पा की किया, अपने हड़प्पा के खोज किया, ऐसे बोला जाता है। मतलब इन्होंने इस सब पर रिसर्च किया, ये इसी विभाग से थे, पुरातात्विक विभाग से, तो इन्हें इन्होंने ही इस हड़प्पा काल के जो थे जितने भी खनन किया और उसे प्रमाण निकाले कि हाँ ये हड़प्पा काल था, उसमें इस तरह से होता था, उस तरह से होता है, जैसे भी हो। उसके बाद सिंधु घाटी है आपका, वो भी हुआ था एक जो एक बरस बाद उन्नीस सौ बाईस में उसको किए थे। ये है आपका दयाराम सहनी, वो थे राखल दास बनर्जी। सो अगर यहीं पर पूछ देता सिंधु घाटी, सिंधु घाटी के खोज, तो वो है राखल दास बनर्जी। राखल दास बनर्जी ई है उन्नीस सौ, सॉरी ई है उन्नीस सौ इक्कीस और ई है उन्नीस सौ बाईस। इसी में कोई है मेरे ख्याल से, हाँ ये सही है। चलिए थोड़ा सा डाउट हो रहा है, आप भी क्लियर कर कर कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये ध्यान में रखिएगा कि हड़प्पा के खोज आपका दयाराम सहनी और आपका सिंधु घाटी के राखल दास बनर्जी। अब ईस्वी में थोड़ा मुझे कंफ्यूजन हो रहा है, आगा मिल जाएगा वैसे क्वेश्चन, देखते हैं आगा। चलिए, सिंधु घाटी सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? तो किस काल से संबंधित है? तो ये है आपका आधे ऐतिहासिक काल से, ठीक, आधे ऐतिहासिक काल से है सिंधु घाटी सभ्यता वाला। चलिए, हड़प्पा के स्थलों में कांस्य नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई? मतलब उस समय ना डांस का भी कुछ था, क्योंकि वो एक मुतला, सॉरी पुतला मिला था आपका, <coughs> जो क्या है आपका नर्तकी के रूप में कांस्य के, एक कांस्य का मिला था नर्तकी का मूर्ति। तो वो कौन जगह पर मिला था? तो वो मिला था कालीबंगा में, option number sorry D Mohenjodaro में मिला था। मोहनजोदाड़ो में एक डांस करती हुई औरत का पुतला मिला था, वो जो वो किसका बना था? तो कांस्य का बना था। तो ये मिला था कहाँ पर? मोहनजोदाड़ो में, ठीक है। चलिए बारह नंबर देखते हैं, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो अब पढ़िए ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर डी पढ़िएगा तो इसमें गलती है। क्या गलती है? क्योंकि देखिए कालीबंगा से जूते जोते हुए खेत का साक्ष्य मिला, माने कि खेत जोता बुआई होता था उसका साक्ष्य कालीबंगा से मिला जोताई बुआई का। सिंधु घाटी की लिपि का सूचना मुहर से प्राप्त हुआ, क्योंकि उस समय मुहर भी मिलता था। हाँ, कि उस मुहर पर नहीं थे कि मारते हैं तो हर विभाग का मुहर का लिखा हुआ होता है, उस समय भी मुहर था तो उस पर लिखावट था, तो उसका लिपि पता चला था कहाँ पर? तो सिंधु घाटी पर। अब ये देखते हैं सी नंबर, सु सुरकोडा से घोड़े के अवशेष प्राप्त है, मतलब उस समय घोड़ा का सवारी होता था, इसका प्रमाण मिला था हमें सुरकोड सुरकोडटा में। डी नंबर पढ़िएगा तो इसमें गलती क्या है ध्यान से देखिए। सिंधु घाटी सभ्यता से गाय का गाय का नामो निशान नहीं था उस समय भाई, किसका था? हड़प्पा काल में गाय वाय का इस सब का कोई नहीं था, और मोहर पर अंकित था गाय का फिगर, ऐसा कुछ बात नहीं था उस समय। चलिए तो ऑप्शन नंबर डी आपका गलती हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रसिद्ध प्रसिद्ध पशुपति की मोहर कहाँ से मिली है? तो कहाँ से मिली है? तो वो मिली है आपका मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो से आपके पशुपति की मोहर मिली है, कि मतलब उस मोहर पर पशुपति का चिन्ह है, यह मिला था मोहनजोदड़ो में। चौदह नंबर पढ़िएगा, सिंधु सभ्यता में गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से मिला? किसका? तो गोदीवाड़ा का साक्ष्य ये मिला है लोथल से, ठीक है। लोथल में उस समय व्यापार का बहुत बड़ा देखिए उस समय व्यापार जैसे बाजार लगता है ना, बंदरगाह हुआ, उस तरह से लोथल में बहुत बड़ा बंदरगाह था। वहाँ पर कोई भी सामान बेचा के नहीं होता था उस समय, सिंधु घाटी सभ्यता के समय। तो यह है गोदीवाड़ा का साक्ष्य मिला था, लोथल में भी मिला, लोथल में मिला था। उसके अलावा मैं बताया यहाँ पर बाजार उजार का बहुत बड़ा केंद्र था लोथल में। पंद्रह नंबर, सिंधु सभ्यता में विशाल अना अनागार कहाँ से, मतलब विशाल नहाने वाला नहीं होता है, जैसे बहुत बड़ा का सा नहाने वाला कहाँ पर मिला है इसका साक्ष्य, तो वो मिला है आपके मोहनजोदड़ो में। ठीक है, मोहनजोदड़ो में आपका विशाल अनागार मिला है, अनागार। चलिए, ये अनागार, विशाल अनागार का मतलब हुआ कि हाँ, अनागार का मतलब हुआ कि जहाँ पर अनाज रखा जाता है। जैसे आपको पटना में मिलेगा आपका गोल घर बहुत बड़ा, वो अंग्रेज लोग बनाया था अनाज ही रखने के लिए। उसी तरह मोहनजोदड़ो में आपका विशाल अनागार मिला था मोहनजोदड़ो में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब असत्य आपको देखना है, मतलब मिलाया हुआ है कौन सा असत्य है, यही यही चेक करना है। तो ये साफ सुथरा है कि आपका हड़प्पा जो है सिंधु घाटी नदी के किनारे नहीं था, ये बात गलत है। मोहनजोदड़ो था सिंधु के लगे, आ कालीबंगा भी घग्गर नदी के लगे, आ आलमगीरपुर हिंडन के, ठीक, आलमगीरपुर हिंडन नदी के किनारे स्थित है। मोहनजोदड़ो जो है ना वो रावी नदी के लगे है, कि कहाँ पर है, तो वो है रावी नदी लगे। हड़प्पा आपका रावी नदी के लगे है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह नंबर, सिंधु सभ्यता की वर्ष तिथि क्या है? ये बहुत लोग कंफ्यूज होता है, आज मैं क्लियर कर दूंगा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी पढ़िएगा, ये आपका पच्चीस सौ से पच्चीस सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व है। उस समय क्या है, ईसा पूर्व उल्टा चलता था। इस समय क्या है कि आपका 2020 है, इसके बाद 2021 आ जाएगा, लेकिन उस समय उल्टा था। उसके अनुसार देखिएगा तो 2020 है तो फिर अगले साल 2019 हो जाएगा। उस समय के अनुसार अगर जोड़ा जाए तो उस समय उल्टा चलता था। तो सिंधु सभ्यता आपका पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व था, वो यही आपका तिथि था। इस समय तक सिंधु सभ्यता अस्तित्व में था, पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है, कब से माना जाता है? तो वो आपका सिंधु सभ्यता से है। आप देखे थे कि वहाँ पर मूर्ति मिला था, पशुपति का मुहर मिला था, तो उस समय साक्ष्य मिला था कि हम मूर्ति पूजा करते थे आपके कौन, सिंधु सभ्यता के लोग। चलिए उन्नीस नंबर, ऋग्वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? तो ऋग्वैदिक आर्य पूजा करते थे आपके प्रकृति का, जिसे हम आप लोग क्या बोलते हैं आज समय, पर्यावरण। तो उस समय पर्यावरण का भी पूजा करते थे ऋग्वेद में यह बात मिला है। चलिए बीस नंबर, आर्य भारत में सबसे पहले कहाँ बसे?
कहाँ बसे? तो वह बसे आपका सप्त, ऑप्शन नंबर ए पढ़िए, सप्त सैंधव प्रदेश में। तो सप्त सैंधव प्रदेश में आपके आर्य पहले आकर वहाँ पर बसे। चलिए इक्कीस नंबर, उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता को मिला है? तो इंद्र का स्थान किस देवता को मिला है? तो वह मिला है प्रजापति को। ठीक है, प्रजापति। आजकल कहते हैं ना इंद्र भगवान जो बारिश बरसाते हैं, तो उस समय इंद्र भगवान बोलते थे वो लोग सिंधु वाले उत्तर वैदिक काल वाले प्रजापति भगवान जी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से असत्य चुनना है। चलिए असत्य चुनकर दिखाइए तो इसी बात पर। तो ऑप्शन नंबर सी पढ़िएगा तो उसमें गलती है। क्या गलती है भैया? उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को सभा में प्रवेश की अनुमति थी, ये बात गलत है। उस समय उत्तर वैदिक में ये था कि औरत लोग दुआरी से बाहर ही नहीं आएंगे। ठीक है, तो ये तो आपका प्रवेश करने को बोल रहा है किसमें? सभा में। सभा में वर्जित था। आज भी गांव देहात में जाइएगा तो जहाँ पंचायत होता है वहाँ औरत को नहीं बुलाया जाता है। ठीक है, यह बात गलत है, उस समय नहीं बुलाया जाता था, ऋग वैदिक काल में ऐसा नहीं था। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा, वो गलत दिया है। चलिए देखते हैं नदियों के प्राचीन नाम और आधुनिक नाम। अब मिलाइए कौन सा असत्य है। यहाँ से तीन को क्वेश्चन आपका सही सही मिलेगा, एगो गलती है, तो चुनिए कौन सा है। तो सी में पढ़िएगा सतुद्र स्वागत स्वाद, ये बात गलत है। ठीक है, बाकी सब पढ़ लीजिए। विस्तता आपका झेलम नदी के किनारे, परुषकी एक नंबर एक मिनट, हाँ परुषकी ये लिखा है, परुषनी सॉरी परुषनी रावी नदी के किनारे, और विपाशा ब्यास। ठीक है, उस समय विपा विपाशा था नाम, लेकिन अभी हम बोलते हैं ब्यास बोलते हैं। और बिस्तरा नदी उस समय नाम था बिस्तरा नदी, लेकिन अब हम बोलते हैं झेलम नदी। और परुषनी नदी का उस समय नाम था परुषनी नदी, अभी बोलते हैं हम रावी नदी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या दिया चौबीस नंबर, किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? बताओ तो बच्चा। तो ये आपका हो जाएगा यजुर्वेद। ठीक है, ऋग्वेद आपको सिर्फ गद्य में मिलेगा, लेकिन एकलौता है चार गो वेद में आपका ये यजुर्वेद जो गद्य और पद्य दोनों में है। बाकी सब आप देखिएगा तो गद्य में ही है, लेकिन ये दोनों, ये सिर्फ यजुर्वेद आपका दोनों में है, गद्य और पद्य दोनों में, इसको याद रख लीजिएगा। चलिए पच्चीस नंबर में सही सुमेलित नहीं है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए क्या है, कुरु, कुरु का इंद्रप्रस्थ नहीं है। ठीक है, ये बात गलत लिखा है, आ बाकी सब सही है। तो ऑप्शन नंबर बी पढ़िए, चेदी जो है, चेदी की राजधानी था आपका पोटली, क्या था? पोटली।
आपका मगध की गिरिव्रज था। मगध की राजधानी गिरिव्रज, आज हम क्या बोलते हैं? राजगीर बोलते हैं। क्या? राजगीर बोलते हैं, उस समय गिरिव्रज बोलते थे। और मल्य, मल्य का राजधानी था कुशावती। क्या था? कुशावती। चलिए, तो एक नंबर गलती है, कुरु का राजधानी इंद्रप्रस्थ नहीं था। चलिए देखते हैं आगे। पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक बताइए, पटना की स्थापना किसने किया था? तो वो किए थे उदयन। ठीक है, उस समय उदयन जो पटना की स्थापना किए थे उस समय नाम था पाटलिपुत्र, बाद में इसका नाम हुआ आपका पटना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन सत्ताईस नंबर, किस शासक की उपाधि कनिक थी? किस शासक की उपाधि कुनिक, सॉरी कुनिक थी? तो किस शासक की उपाधि कुनिक थी? तो वह थी अजातशत्रु के। ठीक है, अजातशत्रु की शासक कुनिक थी। मतलब इन लोगों के वंश में ये था कि अपना पिता को मारकर राजा बन जाते थे, इसी तरह से कंटिन्यू चल रहा था। अजातशत्रु का भी बेटा हुआ था उदयन, उदयन इसे मारकर राजा बन गया। इस तरह से लंबा चौड़ा है इन लोग का, इसी तरह से इसे पितृहत्या वंश भी बोला जाता है। तो ये आपका कुनिक इसीलिए है, कुनिक थी कौन, कौन की शासक की उपाधि कुनिक थी? तो अजातशत्रु की। चलिए आगे बढ़ते हैं, अट्ठाईस नंबर देखिए तो सिकंदर के समय मगध पर किसका शासन था? तो सिकंदर के समय मगध पर कौन शासन कर रहा था? तो वो कर रहे थे घनानंद। ठीक है, घनानंद कर रहे थे सिकंदर के समय। और आपको पता होना चाहिए घनानंद को किसने हराया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया था। किसके सहारे से? तो वो थे आपके चंद्रगुप्त मौर्य। मतलब चंद्रगुप्त मौर्य इसे राजा से हटाना चाहते थे घनानंद को, इसीलिए उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को खरीदा और उसे हर चीज़ वो ज्ञान दिया जिसे इसको मार सके और उसको राजा से हटा सके। तो ये था कूटनीति के तहत किए थे अपना चंद्रगुप्त मौर्य। तो लेकिन बात यहाँ पर क्या है, सिकंदर के समय मगध का शासक कौन था? घनानंद थे। चलिए उनतीस नंबर, कालाशोक की राजधानी थी। तो कालाशोक की राजधानी बताइए तो, तो कालाशोक की राजधानी थी वैशाली। ये वाला अभी वाला वैशाली जो बिहार में है आपका वैशाली, जहाँ पर भगवान बुद्ध भी वहाँ ज्ञान बांटे थे। उसके अलावा जैन धर्म के चौबीसवें गुरु कौन? महावीर का भी जन्म वैशाली में ही हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो समझे ना, कालाशोक की राजधानी क्या थी? तो वैशाली थी। कालाशोक एक शासक था और उस जो शासन कर रहा था वहाँ पर उसका राजधानी था कैसा? तो वैशाली था। चलिए तीस नंबर देखते हैं, निम्न में से किसे सर्वक्षत्रानाथ सर्वक्षत्रांतक अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला कहा गया है? तो किसको कहा गया है क्षत्रियों को नाश करने वाला? तो वो कहा गया है महापद्मानंद, ऑप्शन नंबर ए। एक महापद्मानंद को कहा गया है क्षत्रियों का नाश करने वाला।
ठीक है, चलिए इकतीस नंबर, सिकंदर कहाँ का शासक था बताइए? तो वो था आपका मकदूनिया का, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, सिकंदर कहाँ से शासक था? तो मधु मकदूनिया का। और इसका मर गया तो कहाँ पर इसको समाधि स्थल किया गया? तो वो किया गया बेबीलोन में। ठीक है, तो ये शासक कहाँ के था? मकदूनिया के। मर गए तो कहाँ पर इसको बनाया गया समाधि स्थल? तो वो बेबीलोन में बनाया गया। चलिए बत्तीस नंबर, सिकंदर एवं पोरस के बीच प्रसिद्ध हाइडेस्पीड का युद्ध कब हुआ था? कब हुआ था भाई? तो वो हुआ था आपका तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में। ठीक है, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में सिकंदर एवं पेरेस पोरस के बीच झेलम नदी के किनारे हुआ था ये युद्ध। यह भी पूछता है आपका, पोरस और सिकंदर के बीच जो लड़ाई हुआ था वो किस नदी के किनारे हुआ था? तो झेलम नदी के किनारे। ठीक है, झेलम नदी के किनारे हुआ था। इस युद्ध को हम हाइडेन स्पीड युद्ध भी कहते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। कब हुआ था? तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में। चलिए आगे आना, देखिए चौबीसवें गुरु जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे, तो कौन थे आपके? तो वो थे महावीर, आपको पहले ही मैं बता चुका था। तो ये महावीर थे चौबीसवें गुरु जैन धर्म के। चलिए चौंतीस नंबर, महावीर ने जैन धर्म में पूर्व से प्रतिपादित चार महाव्रतों में कौन सा पांचवा व्रत जोड़ा? तो वह जोड़े आपके ब्रह्मचर्य। ठीक है, जीवन अपना ब्रह्मचर्य रखो, मतलब शादी उदी मत करो। चलिए पैंतीस नंबर, जैन धर्म में त्रिरत्न है, तो कौन सा है त्रिरत्न? तो वो आप ध्यान से पढ़िएगा, डी नंबर, तो वही आपका आंसर हो जाएगा। मतलब ये सभी आपका त्रिरत्न, त्रिरत्न तो मतलब तीन गो होगा बात। अब तीन गो बात कौन कौन सा है? तो साम्य दर्शन, सॉरी सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण और सम्यक ज्ञान, यही आपके त्रिरत्न जैन धर्म के। इसी तरह महाबुद्ध बुद्ध धर्म के भी त्रिरत्न है, आगे मिलेगा मैं बताऊंगा। महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया था? तो महावीर ने आपको प्राकृत भाषा में उपदेश दिया था, अपना जितना भी भाषण था वो महाप्राकृत भाषा में ही दिए थे। चलिए सैंतीस नंबर, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर का जन्म वैशाली में हुआ था, यह आपको मैं बता चुका हूँ। जो वैशाली कहाँ पर है? तो बिहार में है। चलिए अड़तीस नंबर, प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? तो प्रथम जैन संगीति आपको पाटलिपुत्र में की गई थी। ठीक है, ये प्रथम जैन संगीति है, जैन बुद्ध संगीति भी है, होता है, वो मिलेगा बुद्ध जी के पढ़ेंगे तो आइएगा, शुरू हो गया। तो ये आपका कौन सा है? प्रथम जैन संगीति पाटलिपुत्र में ही शुरुआत हुआ था। ठीक है, और ये शुरुआत हुआ था आपके चौबीसवें गुरु जब बने महावीर तब शुरू हुआ, इसीलिए यह पटना में ही शुरू हुआ पहले। चलिए उनचालीस नंबर, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? मतलब सही वाला चूज न करना है। ऑप्शन नंबर बी पढ़िए ध्यान से, महावीर स्वामी की मृत्यु पावापुरी में हुई थी, ये बात एकदम सही है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, महावीर का जन्म कहाँ? तो वैशाली में, और मृत्यु होने कहाँ पर हुआ? तो पावापुरी में हुआ। ऑप्शन नंबर बी ये बात सही है। चलिए चालीस नंबर, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया?
अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में, ठीक है। महात्मा बुद्ध अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, लेकिन क्वेश्चन पूछेगा सबसे ज़्यादा दिनों तक कहाँ पर उपदेश दिए, तो वो दिए थे श्रावस्ती में। लड़का इसी में कंफ्यूज होकर मारता है श्रावस्ती। क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, क्या है क्वेश्चन। ये कह रहा है सबसे पहले कहाँ पर दिए थे, तो वो सारनाथ में दिए थे, लेकिन पूछता है कि सबसे अधिक कहाँ पर भाषण उपदेश दिए हैं, तो वो दिए हैं श्रावस्ती में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इकतालीस नंबर। महात्मा बुद्ध ने उपदेश देने हेतु किस भाषा का उपयोग किया? तो वो किए थे आपके पाली भाषा, ठीक है। बुद्ध भगवान कौन सी भाषा का उपयोग किए थे? तो पाली भाषा के। और महावीर कौन सा? तो वो प्राकृत भाषा का उपयोग किए थे, और ये महात्मा बुद्ध पाली भाषा के। चलिए आगे ना, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न है कौन से है? तो ये सभी हो जाएगा। कौन कौन? तो बुद्ध, संघ और धम्म। बुद्ध मतलब होता है बुद्धि, ज्ञान, ठीक है। संघ मतलब यूनिटी और धम्म मतलब एक धरोहर जैसा बनाया जाएगा। तो ये तीनों है आपका त्रिरत्न। और उसमें क्या था? संलग्न ऐसे था ना, संलग्न कुछ कुछ था तीन गो। तो एक मिनट मैं देख ही लेता हूँ। हाँ, पैंतीस नंबर पढ़ लीजिए, क्या है? सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण और सम्यक ज्ञान, ये था जैन धर्म का त्रिरत्न। और बुद्ध धर्म का क्या है आपका? बुद्ध, संघ और धम्म, ठीक है। बुद्ध, संघ और धम्म, यही है आपका त्रिरत्न बुद्ध भगवान का। चलिए तैतालीस नंबर, निम्न में से किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान और महायान में बट गया? अब कौन सा किनके शासनकाल में बटा? तो वो बटा आपका कनिष्क के समय, ठीक है। चौथा संगीति हुआ था आपका जम्मू कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में। तो उसी समय बुद्ध भगवान का जो मानने वाले थे वो दो भाग में बट गए। तो ये एक बने हीनयान और दूसरा बने महायान, ठीक है। ये कनिष्क का शासन था, ये संगीति चौथा नंबर का था। मतलब बुद्ध भगवान का चौथा संगीति जो हुआ था ना, वो जम्मू एंड कश्मीर में था और उसके उस समय शासक कनिष्क था, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा। चलिए चौवालीस नंबर, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को कहा जाता है। तो प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन, ऑप्शन नंबर सी, धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है जब पहला उपदेश दिए थे तब। और महापरिनिर्वाह कहा जाता है जब मृत्यु हो गया था बुद्ध भगवान को, तब कहा जाता है उसको महापरिनिर्वाह। चलिए आगे देखते हैं। चलिए निम्नलिखित में से बौद्ध संगीतियों में कौन सुमेलित नहीं है, मतलब गलत कौन सा है, यही आपको बताना है। तो ध्यान से पढ़िएगा ऑप्शन नंबर डी, तो ये बात गलत है, ठीक है। देखिए पहले ही मैं बताया था आपको कि बौद्ध संगीति का चौथा नंबर किसके शासनकाल में हुआ था? तो हुआ था कनिष्क के। अभी अभी मैं जस्ट पढ़ाया, ठीक है। कनिष्क यहाँ पर क्या दे रहा है? हर्षवर्धन, ये बात गलत है ना। बाकी सब देखिए, प्रथम जो था अजातशत्रु के शासनकाल में, दूसरा का कालाशोक के, और तीसरा का अशोक के, और चौथा कनिष्क के। चलिए छियालीस नंबर, बुद्ध के सर्वप्रिय शिष्य थे। तो बुद्ध के सर्वप्रिय शिष्य कौन थे? तो वह थे आपके आनंद थे, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आनंद थे किनके? बुद्ध भगवान के सबसे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ सही है। तब बुद्ध के सर्वप्रिय शिष्य कौन थे? तो आनंद थे, ठीक है। चलिए सैंतालीस नंबर, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था, तो कौन था? चंद्रगुप्त का प्रधानमंत्री वो था ऑप्शन नंबर ए विष्णुगुप्त, ठीक। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था विष्णुगुप्त, और इन्हीं को हम विष्णु, देखिए ये है आप, ये आप विष्णुगुप्त, इन्हें कौटिल्य भी बोलते हैं, और आपका विष्णुगुप्त कौटिल्य, तीन गो नाम है इनका। हम्म, किधर गया, मेरे ध्यान से उतर रहा है। देखिए ध्यान रखिएगा, विष्णुगुप्त और कौटिल्य और क्या नाम है, हम्म, चलिए अपना कमेंट में ज़रूर बताइएगा, हालांकि बाद में मुझे ध्यान आ जाएगा लेकिन अभी नहीं आ रहा है। ये चंद्रगुप्त मौर्य का जो बोले थे ना कि वो खरीद कर इन्हें पूरा ज्ञान दिए, उनका नाम है विष्णुगुप्त भी बोलते हैं उन्हें, कौटिल्य बोलते हैं, और भी एक नाम है, अर्थशास्त्र के जनक कौन है आपके? तो कौटिल्य, उन्हें विष्णुगुप्त भी हम कहते हैं। चलिए अड़तालीस नंबर, तो वो क्या थे? चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री थे, क्योंकि उन्होंने सब चीज़ इनको ज्ञान दिया था चंद्रगुप्त मौर्य को, और घनानंद को ये हराए और उसका राजपाट ले लिए थे। चलिए अड़तालीस नंबर, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया? तो अपना अंतिम समय बिताया आपका श्रवण बेलगांव में, ठीक। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया? तो श्रवण बेलगांव में बिताया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उनचास नंबर, मेगास्थनीज किसका राजदूत था? तो मेगास्थनीज राजदूत था आपका सेल्यूकस निकेटर का, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य ने हरा दिया था आपको सेल्यूकस निकेटर को। तो मेगास्थनीज ने एक शर्त पर युद्ध हुआ था कि अगर मैं शर्त हार गया तो आप, आप माने वो अपने बेटी को चंद्रगुप्त मौर्य से शादी करेंगे और वो राजपाट छोड़कर यहाँ से वो चले जाएंगे, क्योंकि वह भारतीय नहीं थे, कहीं और के थे, आकर शासन कर रहे थे, इसीलिए इनको हराया चंद्रगुप्त मौर्य ने और इनके बेटी से शादी भी किया और चंद्रगुप्त मौर्य ने सारा राजपाट इनको दे दिया। लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य इनको जब विदाई किए, सेल्यूकस निकेटर को भारत से दूसरे टाइम पे उठाए, तो उन्हें पचास हजार हाथी दिए दान में, समझे।
तो दिए, लेकिन इसके बाद उनके घर में मेगास्थनीज को राजदूत के रूप में रख दिए कि मेरे बेटी को कुछ भी होगा तो तुम मुझे बताना। तो ये यही बात कहानी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो पचास नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिनों में किस धर्म का अनुयायी बन गया था? तो वह बन गया था आपका जैन धर्म का, ठीक है। ये जैन धर्म को अपना लिया चंद्रगुप्त मौर्य ने। इसके बाद से जो जो भी इनके वंशज आए, चंद्रगुप्त मौर्य के अशोक आए या और कोई कोई आए, वो सब बुद्ध धर्म को ही अपनाए, लेकिन ये थे जैन धर्म को अपनाए इकलौता, ठीक है। चलिए इक्यावन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अब सही वाला चूज करना है तो ऑप्शन नंबर डी मतलब सब सही है, ठीक है। हाँ देखिए चाणक्य अभी नाम याद पड़ रहा है। चाणक्य का क्या क्या दूसरा नाम है, दो नाम तो विष्णुगुप्त है और कौटिल्य है, इन्हें चाणक्य हम बोलते हैं ना। तो चलिए दूसरा नंबर चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त ने नंद वंश शासक घनानंद को हराकर मौर्य साम्राज्य का स्थापना किया। ये बताया था मैं, घनानंद को हराया और चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना मौर्य वंश स्थापना किया। किनके सहायता से? तो चाणक्य की सहायता से। चंद्रगुप्त ने सुदर्शन झील का निर्माण कराया था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सुदर्शन झील का निर्माण कराया कहाँ पर? तो सौराष्ट्र में कराया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बावन नंबर, और शास्त्र किसकी रचना है? यहाँ पर आ गया ना और शास्त्र, तो वो है कौटिल्य के। अब यहाँ पर ऑप्शन नंबर विष्णुगुप्त लिख दे तो या कौटिल्य लिख दे तो या चाणक्य लिख दे तो कोई फर्क नहीं, एक ही व्यक्ति का ये सब नाम है, चाणक्य जी का ही नाम है विष्णुगुप्त और कौटिल्य। तो और शास्त्र का जनक इन्हें ही माना जाता है। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन पढ़िए, अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया? अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया? तो वो किया दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, ठीक है। अशोक ने कलिंग पर दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में आक्रमण किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडिका किसकी रचना है? तो इंडिका आपका मेगास्थनीज का एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है, हर एग्जाम में आता है। इंडिका के लेखक मेगास्थनीज। और मेगास्थनीज इसलिए लिखे हैं इंडिया के बारे में ये किताब क्योंकि वो राजदूत के रूप में रहे थे। सेल्यूकस निकोटर में बताया, इनको रख दिए थे चंद्रगुप्त मौर्य के घर के यहाँ घर पे राजदूत के रूप में, और वो देखे थे पूरा किस तरह से रीति रिवाज क्या है भारत का, तो वहीं देखकर एक बुक लिखे, उसका नाम रखे क्या, इंडिका। कौन लिखे? तो मेगास्थनीज। चलिए पचपन नंबर, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने किसे श्रीलंका भेजा था? तो वो अपने बेटा और बेटी दोनों को भेजा था। तो महेंद्र और संघमित्रा दोनों को भेजा था श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। अभी अभी क्वेश्चन पूछता है अशोक किस वंश के हैं? तो ये मौर्य वंश के हैं, ठीक है।
चलिए देख ले हैं वो क्या था। चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म अपनाए थे अंतिम दिनों में, मतलब वो बुढ़ाने के करीब आए थे, मरने से दो साल पहले तीन साल पहले जैन धर्म अपना लिए थे। लेकिन अशोक कौन सा धर्म अपनाए? बौद्ध धर्म अपनाए। तो इसके बौद्ध धर्म को प्रचार करने के लिए महेंद्र और संघमित्रा को श्रीलंका में भेजे थे। चलिए छप्पन नंबर, अशोक के शिलालेखों की खोज सर्वप्रथम किसने किया था? ये अभी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो किसने किया था? तो वो किए थे ऑप्शन नंबर एक नंबर एक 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 मिनट, ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, जेम्स प्रिंसेप ने खोजा था शिलालेख। ऑप्शन नंबर ई बी गलत है, ऑप्शन नंबर बी ए आप सॉरी ए आपका सही हो जाएगा। अशोक के शिलालेखों की खोज जेम्स प्रिंसेप ने किया है। चलिए कब किए थे? तो ये किए थे अठारह सौ सैंतीस में। क्या है? अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में ये खोज किए थे जेम्स प्रिंसेप ने। चलिए संतावन नंबर, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो पढ़ा कौन? तो जौन खोजेगा तो नहीं ना पढ़ेगा, तो वो जेम्स प्रिंसेप ने ही पढ़ा था। खोजेगा वही व्यक्ति पढ़ेगा, तो जेम्स प्रिंसेप ने ही अशोक के शिलालेख को पढ़ा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सांची के स्तूप का निर्माण किसने कराया? तो सांची का स्तूप किसने निर्माण कराया? तो वो कराए आपका अशोक। आप पढ़वे किए हैं अशोक स्तंभ, उसी को हम सांची के स्तूप भी कहते हैं। तो अशोक स्तंभ हो जाएगा, अशोक ने कराया था सांची के स्तूप का निर्माण, अशोक ने करवाया था। चलिए उनसठ नंबर, अशोक के अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? भाई अब बुक लिखे थे तो कौन भाषा में लिखे थे? तो वो लिखे थे ऑप्शन नंबर डी, इस सब भाषा था। ठीक, खरोष्ठी भी था, ब्राह्मी भी था और ग्रीक एवं अरामेइक भी भाषा का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त मौर्य की सैंड्रोकोटस के रूप में पहचाना की पहचाना तो वह विलियम जोन्स ने पहचाना। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य की सैंड्रोकस के रूप में पहचाना, मतलब बुक जब पढ़े ना, अशोक के जो बुक मिला था इनको विलियम जोन्स को, तो वो बुक खोज दिए थे जेम्स प्रिंसेप, लेकिन बुक अब खोज कर रख लुका थोड़े देंगे। तो ये पढ़े आपका विलियम जोन्स, तो उस बुक में पढ़े कि चंद्रगुप्त मौर्य का नाम लिखा था सैंड्रोकोटस। ठीक, इनका एक और नाम लिखा था सैंड्रोकोटस नाम लिखा था उस बुक में। चलिए इकसठ नंबर क्वेश्चन पढ़िए, क्या है? अशोक के किस शिलालेख में उसकी कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है? तो वो मिलता है आपका तेरहवें में। ठीक है, कलिंग युद्ध कब हुआ था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। तो यह बात लिखा गया था अशोक के शिलालेख नंबर तेरहवें नंबर में यह बात लिखा गया था कि अशोक ने युद्ध किया था कलिंग का।
चलिए बासठ नंबर, मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? अब इस समय क्या खुफिया एजेंसी नहीं होता है, जैसे भारत का रो है, आपका आईबी है, इस तरह का बहुत है। तो उस समय खुफिया एजेंसी को क्या बोलते थे? तो वो बोलते थे आपका ऑप्शन नंबर डी, सब पढ़िए क्या क्या बोलते थे, संस्था बोलते थे, गुड पुरुष या संचार भी बोलते थे। चलिए तिरपन नंबर, तिरसठ नंबर, मेगास्थनीज के अनुसार भारतीय समाज कितने भागों में विभक्त था? तो कितने भाग में विभक्त था? तो वो चार भाग में विभक्त था। ठीक है, मेगास्थनीज के अनुसार, क्योंकि बहुत दिन रहा था भारत में, इसे तो इसके अनुसार भारत की समाज चार भाग में बटी हुई है। चलिए चौदह चौसठ नंबर, चंद्रगुप्त मौर्य के महल के अवशेष कहाँ से मिले हैं? कि मतलब ये महल बनवाए थे चंद्रगुप्त मौर्य, यह बात कहाँ पर मिला? तो वो मिला पटना कुमर कुमरार। ठीक है, हम लोग वहीं पर रहते थे पटना में, कुमरार में ही मेरा रूम था, मैं वहाँ रहा हूँ। ठीक है, तो यह महल कुमरार में ही मिला है चंद्रगुप्त मौर्य का, कि हाँ यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य ने महल बनवाया था। तो ये कुमरार में है पटना के। पटना कहाँ है? बिहार में, बिहार की राजधानी है पटना। ठीक है, चलिए पैंसठ नंबर, अशोक के धम्म की परिभाषा कहाँ से ली गई है? तो वह ली गई है ऑप्शन नंबर सी, राहुलोवाद सुतुक। ऑप्शन नंबर सी अपना पढ़ लीजिएगा, जैसे भी है, देख रहे हैं कितना बड़े लिखा है, राहुलोवाद सुक्त। ठीक है, चलिए आगे हम बढ़ते हैं, थोड़ा लंबा है तो थोड़ा खींचना पड़ेगा तेजी में। चलिए, मौर्य काल में प्रचलित विष्ट था, तो कौन सा विष्ट था? तो वो था आपका निःशुल्क श्रम। ठीक, निःशुल्क श्रम था मौर्य काल में प्रचलित विष्ट था। कौन सा? तो निःशुल्क श्रम था। चलिए सड़सठ नंबर पढ़िए, भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलाया? तो वह चलाया option number B, Indo Greek ने आपका सोना का सिक्का चलाया पहले। ठीक है, इंडो ग्रीक ने सोने के सिक्का चलाने का प्रारंभ किया। सोना पर दो तीन को क्वेश्चन पूछता है। देखिए सोना की शुरुआत कौन किया? तो इंडो ग्रीक। अब पूछेगा सबसे शुद्ध सोना का प्रचलन किसने किया? तो वो किया था कनिष्क ने। ठीक है, कनिष्क ने किया था, सबसे शुद्ध सोना का रुपया बनवा रहा था कनिष्क। लेकिन सबसे अधिक मात्रा में कौन सोना का सिक्का जारी किया? तो वो किया गुप्त काल वाले। ठीक है, गुप्त वंश सबसे अधिक मात्रा में सोना का सिक्का जारी किए, लेकिन शुद्ध पूछेगा तो कनिष्क, और सबसे प्रथम पूछेगा तो देख सकते हैं इंडो ग्रीक ने शुरू किया था। कहीं कहीं क्वेश्चन घुमा कर देता है। चलिए तो नेक्स्ट पढ़िए, भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलाए? तो इंडो हो गया। अड़सठ नंबर, सिक्के के शीशे के सिक्के किस वंश के शासक ने चलाए? किसका? तो शीशा के सिक्का किसने चलाया? तो वो करा चलाया आपका सातवाहन वंश वाले ने। ठीक है, सातवाहन वंश वालों ने शीशा के सिक्का जारी किया, मतलब शीशा का रुपया जारी किया सातवाहन ने। चलिए उनसठ नंबर, ब्राह्मणों को सर्वप्रथम भूमि अनुदान देने की प्रथा किनके समय प्रारंभ हुआ?
तो वो हुआ सातवाहन के समय ही कि मतलब हाँ ब्राह्मण को भूमि में दान दे सकते हैं आप, यह सातवाहन वंश वालों ने शुरुआत किया, जो आजकल बंद हो चुका है। चलिए सत्तर नंबर, रुद्र दमन कौन था? तो रुद्र दमन आपका था शक शासक था, ठीक है। रुद्र दमन शक शासक मतलब शक वंश का शासक था रुद्र दमन। चलिए इकहत्तर नंबर, कनिष्क का राजवैद्य था, मतलब राजवैद्य ना होता है कि हाँ आजकल भी रहता है, जैसे बड़ा बड़ा हीरो लोग होता है तो वो अपना स्पेशल डॉक्टर होता था, तो उसी तरह कनिष्क का राजवैद्य था कौन? तो वो था Charak, option number A Charak Kanishka का राजवैद्य था। उस समय डॉक्टर नहीं होते थे, यह अपना आयुर्वेद से ही इलाज होता था, तो उस समय उनके शासन दरबार में रहते थे चरक जी। चलिए बहत्तर नंबर, कनिष्क बौद्ध की किस शाखा का अनुयायी था? तो किस शाखा का अनुयायी था आपका? तो वो था ऑप्शन नंबर बी महायान, ठीक। कनिष्क बौद्ध धर्म के महायान का शासक था, आपको पता होना चाहिए, बता भी चुका हूँ। चतुर्था जब हुआ था, चौथा नंबर के बौद्ध संगीति, तो उस समय कनिष्क के शासनकाल में ही हुआ था, और उसी समय बौद्ध धर्म दो भाग में बटा था, हीनयान और महायान। तो हीनयान के तरफ कौन थे? तो कनिष्क थे, ठीक है, यही बात पूछ रहा था। चलिए तिहत्तर नंबर, कनिष्क की राजधानी थी, तो कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? तो वह थी पुरुषपुर में, ठीक है, कनिष्क की राजधानी पुरुषपुर में थी। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन पढ़िए, जूनागढ़ से प्राप्त संस्कृत का पहला अभिलेख किस शासक का था? तो किस शासक का था? तो वो था रुद्रदमन शासक के था आपका, संस्कृत में एक लेख मिला था अभिलेख, वह रुद्रदमन का था। चलिए नेक्स्ट पढ़िए पचहत्तर नंबर, इनमें से किस स्थान पर रोम बस्ती मिली है? तो रोम बस्ती कहाँ पर मिली है? तो ऑप्शन नंबर बी पढ़िए ध्यान से, अरिक अरिक मेंडू, ठीक, तो अरिक मेंडू में है आपका पचहत्तर का बी, अरुक मेंडू। चलिए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन पढ़िए, बुद्ध चरित्र, बुद्ध चरित्र की रचना किसने की? तो बुद्ध चरित्र की रचना अश्वमेघ ने की, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है। रुद्र चरित्र की रचना किसने की? तो अश्वघोष ने की थी। ध्यान से पढ़िए, बुद्ध चरित्र की रचना अश्वघोष ने की थी। चलिए सतहत्तर नंबर, निम्न में से किस शासक ने गुप्त वंश प्रारंभ किया? तो गुप्त वंश के शुरुआत आप किए थे श्री गुप्त किए थे, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम नहीं, सतहत्तर का डी ही होगा, श्रीगुप्त। तो गुप्त, गुप्त संवत प्रारंभ किसने किया था? वो एक मिनट, ये क्वेश्चन कुछ और कर रहा है, मतलब ये क्वेश्चन पूछे गुप्त वंश के प्रारंभ किसने किया था? श्रीगुप्त। लेकिन ये पूछ रहा है किस शासक ने गुप्त संवत की शुरुआत किसने की? तो ये की चंद्रगुप्त प्रथम ने। मैं क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ा था, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ये क्या है, किस शासक ने गुप्त संवत प्रारंभ की? तब चंद्रगुप्त प्रथम है। लेकिन ये पूछता है कि गुप्त वंश के संस्थापक कौन है, तो ये श्रीगुप्त है। चलिए, और समुद्रगुप्त देख रहे हैं, इसे हम भारत का बिस्मार्क भी बोलते हैं समुद्रगुप्त को। चलिए आगे पढ़िए, भारत का नेपोलियन किस गुप्त शासक को कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन वो कहा जाता है समुद्रगुप्त को। ठीक है, समुद्रगुप्त को भी भारत का नेपोलियन ही कहा जाता है। बिस्मार्क के गलत है, बिस्मार्क में ध्यान नहीं दिया। भारत आयरन मैन जो हो गया आपका कौन, आ, सर वो ध्यान नहीं आ रहा है, वल्लभ भाई पटेल। आयरन मैन वल्लभ भाई पटेल को बोलते थे, लेकिन भारत का नेपोलियन किन्हें कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है। चलिए उनासी, चीनी फाहियान, चीनी यात्री फाहियान किसके शासक में आए थे? मतलब वो राजा उस समय कौन थे जब चीनी फाहियान आए थे भारत में शिक्षा ज्ञान के लिए? ये बुद्ध भगवान को ज्ञान प्राप्ति के लिए ये आए थे कि मतलब हाँ, बुद्ध भगवान के जो पढ़ाई होता है वो सब पढ़ने के लिए आए थे। तो किनके शासन में आए थे? तो वो आए थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। ठीक, इनको चंद्रगुप्त द्वितीय भी बोलते हैं या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी बोलते हैं। तो इन्हीं का शासन था जब ये फाह्यान भारत में आया था। और ये आपका बुद्ध में, बुद्ध जो बुद्ध भगवान के ज्ञान की प्राप्ति है ना बिहार में, नालंदा बिहार, तो नालंदा में आपका नालंदा विश्वविद्यालय था, वहीं पर ये पढ़ने आए थे आप फाह्यान जी बुद्ध भगवान के ज्ञान के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अस्सी नंबर पढ़िए। मौर्यों द्वारा निर्मित सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किसने कराया? तो किसने कराया? तो वो कराया ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, रुद्रदमन और समुद्रगुप्त, सॉरी स्कंदगुप्त, ये दोनों ने मिलकर अपना सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किया था। मतलब इन्होंने शुरू किया, कुछ दिन के बाद ये मर गए तो ये बनाए, ऐसे कह सकते हैं आप। चलिए इक्यासी नंबर, भारत पर हूणों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था? तो भारत पर आक्रमण हूणों के कौन सा शासक था? तो वो था स्कंदगुप्त। ठीक, स्कंदगुप्त का शासन था भारत में, तो उस समय हूण ने आक्रमण कर दिया था भारत पर, तो उस समय स्कंदगुप्त का शासन था। चलिए बिरासी नंबर, नवरत्न किस गुप्त शासक से संबंधित है? तो नवरत्न किस गुप्त शासक से संबंधित है? तो वो है आपके ऑप्शन नंबर बी, समुद्र समुद्र चंद्रगुप्त द्वितीय के शासन काल में, क्योंकि इन्हीं के शासनकाल में नवरत्न मतलब नौ गो विख्यात विख्यात लोग रहते। चलिए, तो नवरत्न की शुरुआत किसने किया था? तो आपका चंद्रगुप्त द्वितीय ने। चलिए तिरासी नंबर क्वेश्चन पढ़िए, नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो ये थे आपका धर्मपाल। ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक, एक मिनट एक मिनट, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक थे कुमार गुप्त। और ये धर्मपाल है ना, तो ये है आपका तक्षशिला विश्वविद्यालय। कौन? तक्षशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किए थे धर्मपाल, लेकिन नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किए थे आप, अपना कुमार गुप्त ने। गुप्त वंश के शासक थे कुमार गुप्त, इन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किया था। चलिए चौरासी नंबर देखते हैं, गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों को क्यों क्या कहा जाता है? तो उस समय मतलब गुप्त काल में सोना के सिक्का जब बनाते थे, इस समय क्या हम लोग रुपया कहते हैं ना, तो उस समय क्या कहते थे? तो वो समय भी इसी तरह जो हम अभी कहते हैं उस समय हम दिनार कहते थे। ऑप्शन नंबर ए, गुप्त काल में जो सिक्का जारी करते थे ना सोना के, तो उसे हम दिनार कहते थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। चलिए पचासी नंबर, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है, मतलब गलत सीख मारा दिया गया, मतलब देखिए यह रचना है, यह रचनाकार है, कौन कौन सा बुक लिखा है यही आपको देखना है। तो चलिए हम डायरेक्ट गलती पर चलते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी ये बात गलत लिखा है, स्वप्नवासदत्तम दंडी ने इन्होंने रचनाकार नहीं किया है, छोड़िए उनको। अब तीन को पढ़िए, देखिए मुद्राक्ष कौन लिखे हैं, तो विशाखदत्त, ये बहुत बार पूछा है। इसके बाद बी है अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास और शूद्रक मृच्छकटिकम ने लिखा है। शूद्रक को मृच्छकटिकम, अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास और मुद्राक्ष विशाखदत्त। चलिए छियासी नंबर, वाणभट्ट किसके दरबारी कवि थे? तो वाणभट्ट वो थे हर्षवर्धन के, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे वाणभट्ट। चलिए सतासी नंबर, हर्षवर्धन की राजधानी थी, तो हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? तो वो थी थानेश्वर में। ठीक है, तो हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? तो थानेश्वर में। और वाणभट्ट कवि थे हर्षवर्धन के ही दरबारी, और हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ पर रखे थे? तो थानेश्वर में। याद हो गया होगा। चलिए अट्ठासी नंबर पढ़िए, चीनी यात्री हेनसांग किसके शासनकाल में आए थे? तो वो आए थे हेनसांग के। ठीक है, एक आता फाह्यान, तो फाह्यान किसके काल में? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में। लेकिन ये कौन सा है? तो हेनसांग है। तो हेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में। देखिए याद करने का तरीका, देखिए हेनसांग ह से शुरू हो रहा है, ह से आपका हर्षवर्धन भी शुरू हो रहा है, तो इसे ट्रिक में ध्यान रखिएगा, हेनसांग हर्षवर्धन के समय, तो बाकी बच गया फाह्यान, फाह्यान आ जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में। पहले आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में आया था फाह्यान, तो पहले फाह्यान आया था तब हेनसांग आया था, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए एट नाइन देखते हैं, कन्नौज के लिए के लिए हुए त्रिपक्षीय संघर्ष में अंतिम विजय किसकी हुई थी? तो अंतिम विजय हुई थी आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रतिहारों की विजय हुई थी। ठीक है, चलिए नब्बे नंबर, किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को टक टकवा सॉरी टकवा कर टकरवा कर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया?
सॉरी पत्थर पर एलोरा के पर्वतों को कटवा कर, एक मिनट <laughs> मैं क्या क्या पढ़ रहा हूँ। तो किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को कटवा कर, मतलब काट काट कर एक प्रसिद्ध कैलाश मंदिर के निर्माण करवाया? तो वो करवाया ऑप्शन नंबर सी कृष्ण प्रथम ने। ठीक है, कृष्ण प्रथम ने गुफा था, पहाड़ बहुत बड़ा बड़ा, उसी को काट काट के एक कैलाश मंदिर बनवा दिया गया। तो यह कौन बनवाए? तो कृष्ण प्रथम ने यह चीज़ बनवाया। चलिए इक्यानवे नंबर, वातापी किसकी राजधानी थी? तो वातापी किसकी राजधानी थी? तो वो थी चालुक्य की। ठीक है, वातापी किसकी राजधानी थी? तो चालुक्य की राजधानी थी। बानवे नंबर, स्थानीय स्वशासन किसके प्रशासन की मुख्य विशेषता थी? तो किसकी थी मुख्य विशेषता? तो वो थी चोल वंश की। ठीक है, स्थानीय स्वशासन किसके प्रशासन की मुख्य विशेषता थी? तो चोल वंश की थी स्थानीय स्वशासन। चलिए आगे हम देखते हैं, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया? बताओ भाई किसने करवाया? तो वो करवाया ऑप्शन नंबर सी राजा राज प्रथम ने। ठीक है, तो बृहदेश्वर मंदिर के स्थापना राजा राज प्रथम ने करवाया। चलिए चौरानवे नंबर, एलिफेंटा गुफा मंदिरों का निर्माण किस राजवंश के शासनकाल में हुआ था? तो एलिफेंटा गुफा के हुआ था आपका राष्ट्रकूट के शासनकाल में। ठीक है, तो एलिफेंटा गुफा मंदिरों का निर्माण किस राजवंश के शासनकाल में हुआ? तो राष्ट्रकूट के। और बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया? तो राजा राज प्रथम ने। चलिए पंचानवे नंबर, महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो किसने कराया था भाई? तो ये कराया था नरसिंह देव प्रथम ने, नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया था महाबलीपुरम के रथ का निर्माण। यह कहाँ पर है फिलहाल में? तो यह उड़ीसा में है, महाबली महाबलीपुरम के रथ उड़ीसा में है। चलिए छियानवे नंबर, कश्मीर में मार्दंड सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो वो करवाए थे ऑप्शन नंबर सी ललित ललितादित्य मुक्तापीड के शासनकाल में। चलिए संतानवे नंबर, भारत पर मुहम्मद बिन कासिम का आक्रमण कब हुआ? तो भारत पर मुहम्मद बिन कासिम का आक्रमण कब हुआ? तो वो हुआ सात सौ बारह ईस्वी में। सात सौ बारह ईस्वी में हुआ था भारत पर मुहम्मद बिन कासिम का आक्रमण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सोमनाथ मंदिर को किस किस मुस्लिम आक्रमणकारी ने लूटा? तो वो है आपका Muhammad Ghaznavi, option number B, Muhammad Ghaznavi Somnath मंदिर पर आक्रमण कर गया किया और वहीं पर से ये आप बहुत ही सत्रह बार आक्रमण किया था मुहम्मद गौरी ने, सॉरी मुहम्मद गजनवी भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था ये, तो सोमनाथ मंदिर को इसी ने लूटा था।
चलिए इस निन्यानवे नंबर, निम्न में से शाहनामा के रचयिता कौन है? तो शाहनामा के रचयिता है Firdausi, option number D, Firdausi Shahnama के रचयिता हैं, फिरदौसी। चलिए सौ नंबर, मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन के द्वितीय युद्ध में किस शासक को पराजित किया? तो वो किया पृथ्वीराज चौहान को। यहाँ देखिए दो क्वेश्चन बनेगा। तराइन के प्रथम युद्ध कब? प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे, तो ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध। इन्हीं दोनों के बीच में, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में ही हुआ था। उस समय पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे और मोहम्मद गौरी हार गया था। कब? तराइन के प्रथम युद्ध में। और जब दूसरा युद्ध हुआ तराइन के द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे, एक साल बाद ही, तो उस समय मोहम्मद गौरी जीत गया और पृथ्वीराज चौहान हार गया। तो याद हो गया, यहाँ से दो क्वेश्चन बन गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लाख बख्श किसे कहा जाता है? तो लाख बख्श कहा जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को, option number A, Qutubuddin Aibak को लाख बख्श कहा जाता है। चलिए एक सौ दो, कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूर्ण करवाया? पूर्ण पूछ रहा है तो वो करवाया इल्तुतमिश ने। अब पूछेगा शुरुआत किसने करवाया था कुतुबुद्दीन बनवाना, तो वो करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार बनवाना शुरू किया था, लेकिन बीच में मर गया, तो पूर्ण कौन कराया? तो इल्तुतमिश ने इसे पूर्ण कराया। चलिए एक सौ तीन नंबर, सिजदा, सिजदा एवं पाबोस प्रथा का प्रारंभ किसने किया था? तो वह किया था ऑप्शन नंबर सी बलबन ने। ठीक, सिजदा एवं पाबलोस प्रथा का प्रारंभ बलबन ने किया था। चलिए एक सौ चार नंबर, निम्नलिखित में से किस शासक ने लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया? लौह एवं रक्त की नीति का पालन बलबन ने किया, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बलबन ने लौह एवं रक्त की नीति को अपनाया था। चलिए पाँच, एक सौ पाँच, तूतीय हिंद किसे कहा जाता है? तो तूतीय हिंद अमीर खुसरो को कहा जाता है। ठीक है, तूतीय हिंद अमीर खुसरो को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सुल्तान ने सिकंदर सानी या द्वितीय सिकंदर की उपाधि ग्रहण किया? तब वह किया आपका अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने सिकंदर सानी एवं द्वितीय सिकंदर की उपाधि धारण किया अलाउद्दीन खिलजी ने। एक सौ सात नंबर देखिए क्या है, स्थानीय सेना की प्रथा किसने प्रारंभ किया? तो यह अलाउद्दीन खिलजी ने ही शुरू किया स्थानीय सेना।
चलिए 108, मुहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ पर स्थानांतरित किया? तो यह दौलताबाद में स्थापित। ये बहुत बेवकूफ़ लोग बोलते हैं इसे, लंपट राजा भी बोलते हैं मोहम्मद बिन तुगलक को, लेकिन इसका कुछ फैसला था उसी के कारण इसका राजपाट जल्दी खत्म हो गया। तो इसने दिल्ली को राजधानी दौलताबाद में स्थापित कर दिया। पहले दिल्ली राजधानी था, ये दौलताबाद लेकर चला गया। चलिए एक सौ नंबर, निम्नलिखित में से किस सुल्तान को पागल कहा जाता है? देखिए आ गया ना पागल वाला बात, मार दीजिए आराम से। मोहम्मद बिन तुगलक को इसे पागल राजा भी घोषित कर गए, कर दिए गए थे, क्योंकि ऐसा अजीब अजीब फैसला लेता था। यह राज दरबार में आता था तो कभी कभी हाफे पाट पा जाता था, तो कभी कभी नंगा भी आ जाता था, इसीलिए इसे पागल भी बोलते थे। कभी कभी औरत का कपड़ा भी पहन कर आ जाता था मोहम्मद बिन तुगलक अपने शासन में, जहाँ राज दरबारी लोग बैठे हैं वहाँ पर, इसीलिए इसे पागल बोलते थे। चलिए 110 नंबर, तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में किसके शासनकाल में आक्रमण किया था? तो तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में? तो वो ऑप्शन नंबर ए सुल्तान नसरुद्दीन, ठीक, सुल्तान नसरुद्दीन की के शासनकाल में आक्रमण किया था तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानवे में। चलिए एक सौ एक, एक सौ ग्यारह, ब्राह्मणों पर प्रथम जजिया कर किसने आरोपित किया? ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। तो किसने पहले लगाया जजिया कर? तो यह लगाया था आपका फिरोज तुगलक। ध्यान से सुनिएगा, ब्राह्मणों पर जजिया कर फिरोज तुगलक लगाया था और अकबर ने उसे हटा दिया। अकबर ने जजिया कर को हटा दिया और फिर दोबारा अलाउद्दीन खिलजी ने तीसरा का बार माने लगा दिया। तो फिरोज तुगलक ने लगाया था, अकबर ने हटाया था, फिर अलाउद्दीन खिलजी ने लगा दिया जजिया कर। तो ये तीन क्वेश्चन हुए, ध्यान से याद कर लीजिएगा। एक सौ बारह नंबर देखिए, सर्वप्रथम किस सुल्तान ने सिंचाई कर लगाई? मतलब सिंचाई कर लगा दी कि हाँ सिंचाई करोगे तो पैसा देना पड़ेगा। तो ये किसने लगाया? तो ये लगाया फिरोज तुगलक ने। ये बहुत सम, उस समय बहुत कर लगाया, देख रहे हैं जजिया कर भी लगाया था, सिंचाई पर भी यह कर लगा दिया फिरोज तुगलक ने। चलिए एक सौ तेरह नंबर, मोरक्को का यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो वो आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था इब्न बतूता। वो कहाँ का था? तो मोरक्को का था। दिल्ली के किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी? तो वो लिखी फिरोज तुगलक ने। लिख रहे हैं यहाँ फिरोज तुगलक का ही बात चल रहा है, तो ध्यान से देखिएगा। दिल्ली के किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी खुद से? तो वो फिरोज तुगलक ने लिखी। चलिए एक सौ पंद्रह नंबर देखते हैं क्या क्वेश्चन है।
गुलरुखी के नाम से कौन जाना जाता था? तो गुलरुखी के नाम से जाना जाते हैं आपका सिकंदर लोदी। ठीक है, गुलरुखी के नाम से सिकंदर लोदी को जाना जाता है। चलिए एक सौ सोलह नंबर, सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किसने किया था? तो सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन मुहम्मद बिन तुगलक ने किया था। सांकेतिक मुद्रा मुहम्मद बिन तुगलक ने। चलिए एक सौ सत्रह, अष्ट दिग्गज किसके दरबार में थे? तो अष्ट दिग्गज थे आपके कृष्णदेव राय के। ठीक, अष्ट दिग्गज किसके दरबार में थे? तो कृष्णदेव राय के दरबार में। चलिए एक सौ अठारह, भारत का अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल था? तो अंतिम गवर्नर जनरल था आपका लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था भारत में। चलिए एक सौ उन्नीस नंबर, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है option number C Wood dispatch को। ठीक है, वुड डिस्पैच को भारतीय शिक्षा की मैग्ना कार्टा कहा जाता है, वुड डिस्पैच को, इस बात को ध्यान रखिएगा, Wood dispatch option number C. चलिए एक सौ बीस, दस मई अठारह सौ सत्तावन को सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो हुआ था मेरठ से। मंगल पांडे का व्यक्ति नाम का था, इसने विद्रोह किया था सत्रह सौ सत्तावन के विद्रोह इसी ने किया था मेरठ के मंगल पांडे ने। क्यों किया था? क्योंकि उस समय बंदूक आता था, ये सेना में भर्ती थे मंगल पांडे, तो उस बंदूक को खींचने के लिए एक कारतूस बनाया गया था। वो कारतूस सुअर के मांस और गाय के मांस से बनाया जाता था। और हम लोगों को हिंदू धर्म में वर्जित है गाय का मांस, इसीलिए उसे दांत से खोलना पड़ता था, इसीलिए यह मना किए और विद्रोह किए और इन्होंने कितनी सेना को मार दिया बंदूक से, इसीलिए इन्हें फांसी की सज़ा सुना दी गई। अठारह सौ सत्तावन में इन्हें फांसी दे दिया गया मंगल पांडे को। देखिए आगे दे रहा है, मंगल पांडे ने किस सैन्य छावनी में विद्रोह किया था? तब वो मेरठ में ही किया था। एक सौ इक्कीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, मेरठ में ही इन्होंने यह विद्रोह किया था। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। सॉरी एक मिनट एक मिनट, मंगल पांडे ने किस सैन्य छावनी में विद्रोह किया था? तो वो बैरकपुर। ठीक है, बैरकपुर सैनिक छावनी है, वहां पर इन्होंने विद्रोह किया था और यह शुरू हुआ था मेरठ के अंदर है बैरकपुर। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सैन्य छावनी का विद्रोह, तो सैन्य छावनी का नाम है बैरकपुर। ठीक है, चलिए एक सौ बाईस, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय कौन था? तो वो थे लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, लॉर्ड कैनिंग थे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन के बाद ये हट गए। चलिए एक सौ तेईस, बिहार में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो वह किया option number C Kunwar Singh ने। ठीक है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो कुंवर सिंह ने किया।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जब विद्रोह हुआ ना तो पूरे भारत में अलग अलग जगह पर अलग अलग प्रसिद्ध व्यक्ति आंदोलन शुरू कर दिए थे। तो वही पूछ रहा है बिहार में कौन किए थे, तो ये कुंवर सिंह किए थे। चलिए एक सौ चौबीस नंबर, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद मुगल शासक बहादुर शाह को कहाँ निर्वासित कर दिया गया, मतलब उन्हें कहाँ पर भगा दिया गया, तो वो चले गए आपके रंगून चले गए। ठीक है, रंगून चले गए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद पूर्ण रूपेण से शासन हो गया अंग्रेज का, और उस समय बहादुर शाह थे अंतिम शासक मुगल के, तो इन्हें रंगून भेजा दिया उन लोगों ने। चलिए एक सौ पच्चीस नंबर देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण था। अब बताइए तत्कालिक कारण, तो वही था सिपाही द्वारा, देख रहे हैं यहाँ पर चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग, यही था मेन कारण, इसीलिए विद्रोह हुआ। चलिए एक सौ छब्बीस नंबर देखते हैं, वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक थे, तो कौन थे वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक, तो वो थे option number C Syed Ahmad Raebarelvi ने, यही थे वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक। चलिए एक सौ सत्ताईस नंबर, बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित आनंद मठ का संबंध किस विद्रोह से है, तो यह है सन्यासी विद्रोह से। ठीक है, सन्यासी विद्रोह से है आपका बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित आन-, आनंद मठ। आनंद मठ से ही लिया गया है आपका एक वर्ड है सत्यमेव जयते। एक मिनट, सत्यमेव जयते मुंडको उपनिषद से लिया गया है, आनंद मठ से भी कुछ लिया गया है, आगे आएगा आपको मैं बता दूंगा। चलिए एक सौ अट्ठाईस नंबर, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी, बताइए। ऐसे दो क्वेश्चन बनेगा, दो तीन गो इसे मैं बताऊंगा। तो ब्रह्म समाज की राजा राम मोहन राय ने, यहाँ ध्यान से सुनिए, ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने, लेकिन जब बोलेगा भारतीय ब्रह्म समाज, भारतीय ब्रह्म समाज, तब वो किए थे केशवानंद सेन, केशवानंद सेन। यह है ब्रह्म समाज तो राजा राम मोहन राय, और भारतीय ब्रह्म समाज बोलेगा तो केशवानंद चंद्र। ये देवे। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, ज़्यादा कंजस्टेड हो जाएगा। चलिए क्या है, शुद्धि आंदोलन किसने चलाया, तो शुद्धि आंदोलन चलाया दो दयानंद सरस्वती ने। ठीक है, शुद्धि आंदोलन किसने चलाया, तो दयानंद सरस्वती ने चलाया शुद्धि आंदोलन। तो ये क्वेश्चन है आपके पूरे इतिहास से क्वेश्चन ले लिया गया है, इतिहास से टॉप क्वेश्चन उठाया गया है। इतना क्वेश्चन कर लिए आप इतिहास से तो पूरा पर्याप्त है आपके लिए। और इसी तरह और भी सब्जेक्ट है, मैं एक ही वीडियो लाऊंगा और उस वीडियो में जितना भी क्वेश्चन बनेगा उस चैप्टर से उस सारे क्वेश्चंस को मैं उठा लूँगा। तो इसी तरह मेरे चैनल को ग्रो कराते रहिए और नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर करिएगा और लाइक जरूर करिएगा। इसके अलावा और भी वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ आप जाकर देख सकते हैं। मिलते हैं अगले में। Thanks for watching video. Thank you.